यहाँ से पांडव गए थे स्वर्ग। कहानी उस गाँव की जहाँ आज जाएँगे नरेंद्र मोदी। नमस्कार, मैं हूँ अलका झा, स्वागत है आपका द भारत टुडे न्यूज पर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज केदारनाथ और बद्रीनाथ जाएँगे। इस दौरान पीएम मोदी बद्रीनाथ से तीन किलोमीटर दूर माणा गाँव भी जाएँगे। माणा गाँव को देश के आखिरी गाँव का दर्जा हासिल है। 1200 लोगों का ये गाँव बहुत सुंदर और साफ़ है। ये वही गाँव है जहाँ से पांडवों ने स्वर्ग का रास्ता तय किया था। भारत का आखिरी गाँव कौन सा है? इसका जवाब बहुत से लोगों को नहीं पता होता है। तो इसका जवाब है माणा गाँव। ये वही गाँव है जहाँ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज जाने वाले हैं। इस गाँव को आधिकारिक रूप से भारत का आखिरी गाँव का दर्जा हासिल है। ये गाँव उत्तराखंड के चमोली ज़िले में पड़ता है। चीन की सीमा इस गाँव से 24 किलोमीटर की दूरी पर है। माणा गाँव चार धाम में से एक बद्रीनाथ से मुश्किल से तीन किलोमीटर दूर है। समुद्र तल से इसकी ऊंचाई 3219 मीटर है। इस गाँव में ज़्यादातर भतोइया समुदाय के लोग रहते हैं। माणा गांव स्थल भी है। यहाँ वसुधारा झरना भी जो बद्रीनाथ से 9 किलोमीटर दूर है। माना जाता है कि कुछ समय के लिए पांडव यहाँ भी रुके थे। यह सरस्वती नदी के तट पर पड़ता है। यह हिमालय की पहाड़ियों से घिरा हुआ है। यहाँ का वातावरण बहुत साफ़ सुथरा है। माणा गाँव न सिर्फ़ देश का आखिरी गाँव है, बल्कि यही वो गाँव है जहाँ से पांडवों ने स्वर्ग का रास्ता तय किया था। आइए अब आपको बताते हैं और क्या खास बातें हैं माणा गाँव की। 2011 में जनगणना के मुताबिक इस गाँव में 1214 लोग रहते हैं। सर्दियों के मौसम के अक्सर लोग निचले इलाके में आ जाते हैं। सर्दियों के मौसम में अक्सर लोग निचले इलाके में आके बसने लगते हैं, क्योंकि बर्फ़ से ढक जाता है ऊपरी इलाका। इस गाँव में तप्त कुंड है, जो प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है। माना जाता है कि तप्त कुंड अग्निदेव का निवास स्थान है। कि इस कुंड में पानी में औषधीय भूस्थल भी है। यहाँ वसुधारा झरना भी है, जो बद्रीनाथ से 9 किलोमीटर दूर है। माना जाता है कि कुछ समय के लिए पांडव यहाँ भी रुके थे। इसके अलावा यहाँ गणेश गुफा, व्यास गुफा, भीमपुल, सरस्वती मंदिर जैसे पर्यटन स्थल भी हैं। आपको माणा गाँव की जानकारी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइए और जुड़े रहिए द भारत टुडे न्यूज के साथ।